विनायक मेडिकल स्टोर, जो देता है शुगर, बीपी व हार्ट के मरीजों के लिए दवाइयों के भुगतान पर 10 प्रतिशत की छूट व होम डिलीवरी सुविधा व सभी दवाइयाँ उचित रेट पर उपलब्ध। बेहतर सेवाओं के लिए विनायक मेडिकल स्टोर आप सभी का स्वागत करता है। हमारा पता है झंडा चौक, काकागंज, पंतनगर बाट, सागर, मध्य प्रदेश।
कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के दौर में जहाँ एक ओर पूरे देश में डर का माहौल फैला हुआ था, वहीं दूसरी ओर कोरोना वॉरियर्स अपनी जान की परवाह ना करते हुए देश की और देशवासियों की सेवा में लगे हुए थे। भारत सरकार ने कोरोना काल में तीन महीने के लिए स्वास्थ्य कर्मियों की भर्ती कराई थी, लेकिन इस वैश्विक महामारी की गंभीरता को देखते हुए स्वास्थ्य कर्मियों के कार्यकाल की अवधि को बढ़ा दिया गया। लेकिन लगभग सात महीने तक इनसे सेवाएँ लेने के बाद सरकार ने सभी स्वास्थ्य कर्मियों की सेवाएँ समाप्त करने का आदेश कर दिया। नमस्कार, मैं हूँ शिवम तिवारी और स्वागत है आपका आपके अपने चैनल खबर 24 में। आज हम जिस मुद्दे पर बात करने वाले हैं, एक तरह से ये देश के लिए सबसे बड़ी समस्या है, बेरोजगारी। सरकार ने कोरोना काल के चलते लोगों की रक्षा के लिए, लोगों को सुविधा प्रदान करने के लिए कई लोगों की नियुक्तियां की। यहाँ स्वास्थ्य कर्मचारियों के तौर पर कई लोगों की नियुक्तियां की गई थी, लेकिन एक समय आने पर पर आज देखिए उनके साथ क्या किया जा रहा है। सरकार ने तीन महीने के लिए लोगों की यहाँ नियुक्ति की थी, लेकिन आवश्यकता पड़ने पर, समस्या पड़ने पर उनसे सात महीने तक काम कराया गया। लगातार उनसे सेवाएं ली गईं। अपनी जान हथेली पर रखकर, अपनी जान अपनी जान को जोखिम में डालकर जिन लोगों ने जिन लोगों ने पूरे देश की सेवा की, मरीजों की, कोविड के मरीजों की, अन्य मरीजों की, सभी लोगों की जिन लोगों ने सेवा की, पी बारह बारह घंटे तक पीपी किट पहनकर, गर्मी के मौसम में भी इतनी मेहनत करते हुए सभी लोगों की जिनने सेवा की, अपनी जान जान का जोखिम होते हुए भी किसी भी चीज़ की परवाह ना करते हुए, उन लोगों के साथ देखिए सरकार किस तरह से सलूक कर रही है। आइए जानते हैं उन्हीं की ज़ुबानी, उन्हीं से। क्या नाम है आपका?
डॉक्टर अभिनव Sagar Vishwakarma.
अभिनव जी, बताइए।
Covid nineteen जो महामारी चल रही है देश में, इस समय संपूर्ण विश्व इस विकराल महामारी से ग्रास में है। चूँकि कोविड नाइन्टीन महामारी के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने कोविड नाइन्टीन कर्मचारियों, स्वास्थ्य कर्मचारियों की तीन माह के लिए अस्थायी भर्ती की गई थी। तीन माह होने के पश्चात प्रशासन को ज़रूरत थी स्वास्थ्य कर्मियों की, तो उन्होंने दो महीने और एक्सटेंशन कर दिया और एक्सटेंशन करने के बाद फिर प्रशासन को ज़रूरत रही तो एक महीने और एक्सटेंशन कर दिया। चूँकि इकतीस अक्टूबर को हम लोगों की सेवा समाप्त हो रही है और हम लोग विधायक जी, सांसद जी और सीएम पूरे कहना चाहिए प्रशासन को हम लोग खबर करा चुके हैं कि हम लोगों की इकतीस तारीख को सेवा समाप्त हो रही है। ये मामला उन्होंने अभी तक कोई संज्ञान में नहीं लिया है।
सभी को आप ज्ञापन भी दे चुके हैं।
सभी को हम लोग ज्ञापन दे चुके हैं और राजस्थान सरकार ने हम लोगों का जो भी कोविड स्वास्थ्य कर्मी है सभी को संविदा में सम्मिलन कर दिया है, लेकिन अभी तक मध्य प्रदेश सरकार ने इसको किसी तरह से संज्ञान में नहीं लिया है। अगर हम लोगों की इकतीस तारीख को ये सेवा समाप्त होती है और हम लोग बेरोजगार होते हैं, चूँकि हम लोगों ने विकराल महामारी में काम किया है, जिस समय लोग घरों से बाहर निकलने के लिए डरते थे, हम लोगों ने अपनी जान हथेली पे रख के और हॉस्पिटल्स में पॉजिटिव मरीजों के बीच काम किया है। ना ही अपने परिवार का स्वास्थ्य देखा है, ना अपने परिवार की चिंता, सभी को छोड़ के हम लोग शासन का हाथ से हाथ मिलाकर सेवाएँ दी है। और आशा हम लोग यही चाहते हैं, ना हम लोग कोई लड़ाई शासन से है, ना किसी प्रकार का सरकार पे हम लोग दबाव बनाना चाहे। हम लोग तो अपनी मांगों को, सिर्फ एक ही मांग है हम लोगों की कि हम लोगों को अपना हक मिलना चाहिए। जब विकराल महामारी में आगे कोई आना नहीं चाहता तो हमारे सभी भाई बहन आगे आए हैं। और अगर आप शासन इकतीस तारीख को हम लोगों के साथ सेवा समाप्ति का आदेश जारी करते तो ये तो अन्याय है शासन का, क्योंकि हम लोगों को अपना हक मिलना चाहिए। और हम लोगों की एक ही मांग है कि हम लोगों को सभी कोविड कर्मचारी, उसके अंतर्गत आयुष चिकित्सक भी हैं, नर्सिंग स्टाफ भी है, लैब टेक्नीशियन भी है, फार्मासिस्ट भी हैं और हमारे ए एन एम्स भी हैं, जो दिन रात अपने बच्चों को छोड़ के, अपने परिवार को छोड़ के और वार्ड, हर वार्डों में सर्वे कर रहे हैं, पॉजिटिव मरीजों के बीच में रह रहे हैं। तो चूँकि ये महामारी के समय सेवा दी है तो उसका हक सभी को मिलना चाहिए। तो हम लोग की एक ही मांग है कि हम लोगों का संविदा में सम्मिलन कर दिया जाए, क्योंकि हर महीने, दो महीने, तीन महीने, एक महीने अगर एक्सटेंशन करती है तो हम लोगों का तो भविष्य फिर असंतोषजनक है और आ, कहना चाहिए कि संदेहपूर्ण रहेगा हम लोगों का भविष्य क्या रहेगा, हम लोग कहाँ जाएंगे।
आप कहना चाहते हैं कि सरकार एक निश्चित स्थिति आपको बता दे, ये एक महीने दो महीने वाला जो चीज़ हो रही है ये चीज़ को ख़त्म करके एक निश्चित चीज़ आपको बतानी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, चूँकि हम लोगों का भविष्य तो सुरक्षित रहेगा, हम लोग को ये तो रहेगा कि हम लोगों की जॉब आगे रहेगी, हम लोग अपना माइंड डाइवर्ट नहीं कर सकते। और अगर इसी तरह ये चलता रहा तो हम लोग, इसीलिए तो ये सब हम लोगों को करना पड़ा कि इकतीस तारीख तक अगर हम लोगों का कोई संज्ञान में नहीं लेती सरकार, क्योंकि राजस्थान सरकार ने तो संविदा में सम्मिलन कर दिया है, तो हम लोगों को भी अपना हक मिलना चाहिए। और हम लोग ये शासन से ऐसा तो है नहीं कि किसी प्रकार से हम लोग प्रेशर डाल के हम लोग मांग चाहते, हम लोगों ने महामारी में काम किया तो हक तो बनता है हम लोगों का।
ये सांकेतिक प्रदर्शन स्वास्थ्य कर्मियों द्वारा सिर्फ अपना हक मांगने के लिए। कोविड उन्नीस स्वास्थ्य संगठन जिला अध्यक्ष से साहू जी बताइए।
मेरा नाम राम कुमार साहू है, मैं कोविड उन्नीस स्वास्थ्य संगठन का जिला अध्यक्ष हूँ। मैं खबर 24 के माध्यम से प्रशासन, मुख्यमंत्री, स्वास्थ्य मंत्री, सम्माननीय प्रधानमंत्री जी तक अपनी बात ये पहुंचाना चाहता हूँ कि हम लोग ऐसी महामारी में देश सेवा की है, जब परिवार के घर के सगे माँ बाप भी कोरोना पॉजिटिव अगर कोई परिजन पाया जाता था, उसके समक्ष नहीं जाते थे। ऐसी परिस्थिति में हम लोगों ने उस मरीज़ का उपचार किया है, उसको इंजेक्शन भी दिया है, ड्रेसिंग दी है, मेडिसिन प्रोवाइड की है, उसको माइंड मैपिंग भी किया है, उसको मानसिक तौर पर भी मजबूत बनाया है कि आप इस बीमारी से उभर सकते हो, कोरोना कोई नहीं है। उसका मानसिक संतुलन बनाते उसको हम लोगों ने रोग मुक्त किया है। अब इस महामारी का परिणाम हम लोगों को क्या मिल रहा? हम लोग कोरोना योद्धा। जिस तरह प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर हम लोगों के सम्मान में थाली घंटी बजवाई गई, टॉर्च जलवाए गए, दिए जलवाए गए, इसका क्या अर्थ निकलेगा? क्या आपने प्रमाण पत्र इसीलिए दिया है कि ये स्वास्थ्य कर्मियों को आप इकतीस अक्टूबर को बाहर कर दो? क्या यही हम लोगों का सेवा पुरस्कार है? हम लोग प्रशासन तक अपनी एक बात पहुंचाना चाहते हैं कि हम लोगों को सेवा के बदले संविलियन में, संविदा में संविलियन कर दिया जाए। यदि हमारी ये मांग पूरी नहीं होती है तो हम इकतीस अक्टूबर के बाद मजबूरी में अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन भोपाल में करेंगे। हम लोगों की मांग यही है, हमारे जो स्वास्थ्यकर्मी हैं, इन्होंने विपरीत परिस्थितियों का सामना करते हुए मई जून की गर्मी में बारह बारह घंटे तक पीपीई किट पहनकर, पूरे पैक होकर, पानी का एक बूंद भी नहीं पी पाते पीपीई किट पहनकर। इन लोगों ने बड़ी ही मेहनत से काम किया है। इनमें से कई स्वास्थ्यकर्मी हमारे पॉजिटिव भी हुए हैं, उनका उपचार चला है, बारह बारह घंटे तक ड्यूटी की है बगैर किसी अवकाश के, ना ही साप्ताहिक अवकाश ना ही मासिक अवकाश, पूर्ण निष्ठा और लगन के साथ अपने कर्तव्य का पालन किया है। हमारी प्रशासन से यही मांग है कि हम लोगों को स्वास्थ्य विभाग में निरंतर करते हुए संविदा में संविलियन कर दिया जाए।
साहू जी कहना चाहते हैं कि पूर्णतः निष्ठा, पूर्ण निष्ठा भाव से और पूर्णतः विपरीत परिस्थितियों में भी जिन लोगों ने अपने, जिन लोगों ने पूरी तरह से अपनी सेवा सिर्फ सेवा भाव की दृष्टि से, सिर्फ सेवा करने की दृष्टि से देश की सेवा की, देश के मरीजों की, देश के लोगों की सेवा की, उनके साथ आज सरकार सौतेला व्यवहार कर रही है। इस चीज़ को ख़त्म करना चाहिए, इस चीज़ को बदलना चाहिए।
सरकार को हम लोगों का दर्द समझना चाहिए, क्योंकि क्या है, ना घर देखा ना परिवार देखा है। सभी बेचारे अपने कहना चाहिए कि अपने छोटे छोटे बच्चों को छोड़ के अपने घर परिवार से दूर रहकर अगर हम लोग बाद में जाते हैं तो मोहल्ला वाले भी इस तरह से देखते कि ये कोरोना में काम करके आ रहे हैं, तो हम लोगों से एक भेदभाव की दूरी बनाते थे। लेकिन जब मरीज़ ठीक होने लगे और ठीक होने के आधार पे हम लोगों ने जनता को जागरूक किया है कि आप लोग डरिए नहीं, महामारी है, लेकिन जैसा अच्छा समय आता है इसी तरह आज बुरा वक्त है लेकिन निकल जाएगा। और आज ये सबसे बड़ी उपलब्धि है कि भारत देश में सबसे अच्छा क्यूरेबल रेशो चल रहा है। हाँ, तो सभी को हम लोगों ने जागृ जागरूक भी किया है कि डरना नहीं है, महामारी से सभी स्वस्थ हो जाते हैं। और आज ये लेवल आया कि हाँ, हम लोगों के काम से वो खुश है। नहीं तो एक समय था कि परिवार के लोग और मोहल्ले के लोग भी हम लोगों से हे भाव से देखने लगे थे। तो प्रशासन से एक ही मांग है कि हम शासन प्रशासन को सभी को मध्य प्रदेश सरकार को ये समझना चाहिए कि इन लोगों का दर्द समझे और संविदा में सम्मिलन करने का हम लोगों का विशेष आग्रह उसको पूरा करें।
क्या नाम है आपका?
शालिनी जाटव।
बताइए शालिनी।
आ, सर हम लोग को मतलब कोरोना काल में हम लोग ने बहुत बड़ा योगदान दिया है। अपना घर बार छोड़ के बीवी बच्चे छोड़ के समाज की सेवा की है देश की रक्षा की है और सुरक्षा की है। बल्कि हम लोग ने मतलब घर घर जाके सर्वे किया है और घर घर जाके केयर दी है और उनको समझाया है। उसके बाद भी हम लोग को हम लोग का हक नहीं मिल रहा है। जो हम लोग हम लोग ने उसमें काम किया कोविड नाइन्टीन में, ना ही हम लोग को प्रोत्साहन राशि दी और ना ही हम लोग को प्रमाण पत्र मिला कोरोना योद्धा का, जबकि हम लोग ने कोरोना योद्धा का किरदार निभाया है। कोई डॉक्टर्स क्या घर घर जाता है? नहीं जाता, लेकिन हमारे जो डॉक्टर्स है कोविड नाइन्टीन का ऑल स्टाफ घर घर जाके सर्वे कर रहा है और स्वास्थ्य सेवाएँ प्रदान कर रहा है और एक एडवोकेट का काम भी कर रहा है और एजुकेटर का भी काम कर रहा है। उनको मतलब हेल्थ से रिलेटेड उनके लिए गाइड कर रहा है कि सर कोविड नाइन्टीन कोई मतलब इतनी भयंकर बीमारी नहीं है, आप डरिए मत, इसका संघर्ष करिए, आप आप अच्छे हो जाएँगे। हम लोग क्या क्या प्रयत्न नहीं किए। हम लोग जैसे ही जाते थे सर्वे करने के लिए, हम लोग को सब हीन भावना से देखते थे कि ये कोविड वाले हैं, डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, एएनएम वगैरह, सब लोग जो मतलब ऑल स्टाफ है कोविड नाइन्टीन का, हेल्थ वर्कर्स, सब लोग जाते थे, उनको हीन भावना से देखते थे और कुछ भी समझा समझने के लिए तैयार नहीं थे। उनके मन में जो आता था वो बोल देते थे। हम लोग वो सुनते थे कि भैया हम लोग देश की सुरक्षा करने निकले, देश का भला करने निकले और मरीज को ट्रीट करने निकले, क्योंकि मरीज रहता, मरीज को कुछ मरीज के मन में तो जो आएगा वो तो बोलता जाएगा, लेकिन हम लोग को सरकार से ये उम्मीद नहीं थी कि हम लोग ने इतनी स्वास्थ्य सेवाएँ प्रदान की, घर घर जाके दी जो सेवाएँ, उसके बाद भी हम लोग को रिस्पॉन्स ये मिल रहा कि थर्टी फर्स्ट को हम लोग को निकाल दिया जाएगा। तो हम सरकार से यही अपील करते हैं कि हम लोग को मतलब हम लोग की सेवाएँ समाप्त ना की जाएँ और ना हम लोग को बाहर किया जाए, हम लोग को संविदा में सम्मिलन किया जाए और हम लोग को परमानेंट किया जाए। और और क्या बोलते हैं, जैसे कि राजस्थान सरकार ने कोविड नाइन्टीन के जो ऑल स्टाफ था उसकी मतलब आ, मतलब कि उनके दर्द को देखते हुए जब वो संविदा में सम्मिलन कर सकते हैं तो क्या मध्य प्रदेश सरकार नहीं कर सकती? क्या कर सकती है, लेकिन हम लोग देख कर सकती है और करेगी। हम लोग को यही उम्मीद है सर, हम लोग इसीलिए दिन रात मेहनत करने में लगे हुए हैं। हम लोग के लिए अगर 12 बजे भी कॉल आता है कि पेशेंट है तो हम लोग 12 बजे भी केयर देने जाते हैं सर। रात को कभी हम लोग ने दिन को दिन नहीं कहा, रात को रात नहीं किया, और ना ही सर हम लोग ने, हम लोग को डे भी याद नहीं रहता कि आज डे कौन सा है, आज डेट कौन सी है। सर हम लोग इतनी सेवाएं देने में लगे हैं कि हम लोग का माइंड ऐसा हो चुका है सर, हम लोग को बस ये रहता है कि हम लोग का टाइम होगा, हम लोग को ड्यूटी जाना है बस। हम लोग सर अपना हक मांगते, अधिकार मांगते, भीख नहीं मांगते किसी से। हम लोग ने काम किया तो हम लोग को हम, हम लोग का अधिकार मिलना चाहिए।
तो बस हम तो रिक्वेस्ट करते हैं सीएम सर से, प्रधानमंत्री से और स्वास्थ्य मंत्री से कि सर हम लोग की मांग सिर्फ़ इतनी है कि हम लोग को संविदा में सम्मिलन किया जाए और उसके बाद जो भी आपकी प्रोसेस होती परमानेंट की, फिर उसमें हम लोग को परमानेंट किया जाए। Thank you sir.
मेरा नाम शोभा है और मैं ये कहना चाहती हूँ, जो शालिनी बोल रही थी बिल्कुल सही बोल रही थी, क्योंकि हम लोग ने जब इतनी सेवा प्रदान की है तो उनको कम से कम संविदा तो करना चाहिए। जब राजस्थान की सरकार सोच सकती है तो इनको भी सोचना चाहिए, बोलने की हम लोग को ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए थी। उनको बोलना था ये कि आपको संविदा कर दिया गया है तो हम लोग को भी बहुत खुशी होती। इतनी सेवा दी है तो उनको तो करना चाहिए, परमानेंट करना चाहिए था। लेकिन जब हम लोग बोल रहे हैं तो संविदा तो करना चाहिए ना उनको, है ना। तो मैं यही चाहती हूँ कि गवर्नमेंट हम लोग के बारे में सोचे और संविदा तो करना ही चाहिए।
मेरा नाम सावित्री ठाकुर है। ये लोग, इन लोगों ने जैसे कि बताया है तो यही सब हम हम लोग की सबकी यही मांग है कि हम लोग किसी से अब जो हम लोगों ने काम किया है वो उसके हम लोग के लिए परिणाम यही मांगते हैं कि हम लोगों को संविदा में सम्मिलन किया जाए। हम लोग किसी से भीख नहीं मांगते, हम लोग ने जो काम किया है वो हम लोग अपना हक मांग रहे हैं।
नमस्कार, मैं रोहित साहू, मेडिकल कॉलेज में, बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज में नर्सिंग स्टाफ के पद पर कार्यरत हूँ, जो कि कोविड आईसीयू में काम कर रहा हूँ कोविड मरीजों के बीच में। मैं सरकार से निवेदन करना चाहता हूँ कि कोरोना महामारी में हम लोग ने मरीजों का ध्यान रखा, मरीजों की केयर करी, घर वालों के साथ रहकर भी और कोरोना मरीज वालों के साथ रहकर भी। तो सरकार से हम अनुरोध करना चाहते हैं कि मतलब हम लोग ने कोरोना महामारी के बीच में काम करा है, अपनी जान से जोखिम से खेलकर हम लोग ने मरीजों को स्वस्थ करा है, डॉक्टरों की टीम के साथ, कोरोना मरीजों के साथ। तो सरकार से अनुरोध करेंगे हम कि हम लोग के साथ अन्याय ना करें, न्याय करें, मतलब हम लोग की जॉब को परमानेंट करे या फिर संविदा में कर दे, क्योंकि हम लोग ने पहले जहाँ जॉब करते थे वहाँ से छोड़ दिया है, चूँकि अब सरकार हम लोग को भगा देगी तो हम लोग कहाँ जाएंगे, है ना। तो हम लोग का तो भविष्य खतरे में है। तो सरकार से अनुरोध करना चाहेंगे कि हम लोग को संविलियन में कर दें या फिर परमानेंट कर दें। और हम लोग का अभी वहाँ से हम लोग को भगा देंगे तो फिर हम लोग के साथ अन्याय होगा। हम लोग ने कोरोना योद्धा के रूप में काम किया है, दो दो ढाई ढाई तीन तीन घंटे बारह बारह घंटे पीपी किट पहन के पसीना में ना पानी पी पाते हैं, ना बाथरूम करने जा पाते हैं, ना कुछ खा पी पाते हैं। कई कई लोगों को तो काम करते करते चक्कर भी आ जाता है, काम करते करते चक्कर भी आ जाता है, लेकिन फिर भी वो मरीजों के बीच में स्वास्थ्य करने के चक्कर में सब वो लोग उनका ठीक करने के लिए काम कर रहे हैं। तो हम सरकार से अनुरोध करेंगे, सरकार से विनम्र अपील करेंगे कि हम लोग को संविलियन में कर दिया जाए या फिर परमानेंट कर दिया जाए। नमस्कार।
मैं राम कुमार साहू, जैसा कि भी आप लोगों ने देखा कि हमारे साथियों ने जो प्रशासन तक अपनी मांग पहुंचाने के लिए बताया, इनकी पीड़ा और दुख दर्द का समुद्र है कि इनके अंदर, जो यदि वो बोलना चाहें तो पूरा बोल भी नहीं पा रहे। इतना पीड़ा है इनके अंदर कि शब्द भी नहीं निकल रहा है। आज आप लोग जान सकते हैं कि ये लोग किस दुख दर्द और परिस्थिति से गुजर रहे हैं। जिसके सामने नौकरी जाने का संकट होगा वो बता सकता है कि अगले महीने उसके घर का गुजारा कैसे होगा, वह कैसे मनाएगा दीपावली और दशहरा का त्यौहार, कैसे लाएगा बच्चों के लिए फुलझड़ी, मिठाई या पटाखे वगैरह, जब उसके पास उसका रोजगार नहीं होगा। कोरोना जैसी वैश्विक महामारी, यूँ कहा जाए तो यह एक विश्व युद्ध के समान था। यह विकराल महामारी जो विश्व युद्ध है, यह इसके पूरे कोरोना योद्धा हैं, यह एक सैनिक है। इन्होंने देश का ऐसी विपरीत परिस्थिति में सहयोग दिया है जब देश में मृत्यु रेट, मृत्यु दर ज़्यादा थी, कोरोना पॉजिटिव के एक एक लाख मामले दिन में निकल रहे थे, तब इन लोगों ने पूर्ण निष्ठा लगन से अपने घर परिवार की परवाह ना करते हुए अपने घर परिवार की भी जान को खतरे में डालकर इन लोगों ने देश की सेवा की। इसलिए मेरा मीडिया से, सभी सामाजिक संगठनों से, एनजीओ से, सभी से विनम्र आग्रह है, जिस तरह आप लोगों ने सृष्टि और साक्षी के लिए आवाज़ उठाई है महामारी में, जो वो बीमार थी उसके लिए सहायता राशि 19 लाख रुपए आप लोगों ने सृष्टि के लिए स्वीकृत कराई है, 25 लाख रुपए की राशि का चल रहा है अभी साक्षी के लिए। जिस तरह दिल्ली में बाबा का ढाबा फेमस किया है आप लोगों ने, उसी तरह यदि मीडिया निष्पक्ष है, हमारे देश के सभी संगठन निष्पक्ष हैं और वह कोरोना पॉजिटिव मरीज, उनके परिजन जिनकी हम लोगों ने सेवा की है, हम लोगों का आग्रह है हम लोगों की तरफ से आवाज़ उठाएं, हम लोगों को बेरोजगार होने से बचाएं, क्योंकि सरकार सीधे किसी की नहीं सुनती है। आप सब लोग आएंगे, हम लोगों के लिए विनम्र निवेदन करेंगे तो हम लोगों की आवाज़ सरकार और प्रशासन तक पहुंचेगी, हमको अपना अधिकार मिल जाएगा। क्योंकि हम किसी से अपना हक मांग रहे हैं, जो हमारा अधिकार है, जो हमें मिलना चाहिए। एक दस रुपये के प्रमाण पत्र से कुछ नहीं होने वाला हम लोगों का भला। आपने कोरोना योद्धा का मान लीजिए प्रमाण पत्र दे भी दिया, वो हमारे किस काम का आएगा? वो थोड़ी हमें नौकरी दिला देगा। तो हम लोगों की प्रशासन से यही अपील है कि हम लोगों को निरंतर किया जाए स्वास्थ्य विभाग में, और सभी मीडिया से, सामाजिक संगठनों से यही विनम्र अपील कि हम लोगों की आवाज़ बने। जिस तरह आप लोगों ने सृष्टि और साक्षी को न्याय दिलाया है, हम लोगों को न्याय दिलाने में सहयोग करें। जय हिंद, जय भारत।
हम अपना हक मांगते
नहीं किसी से
हम अपना हक मांगते नर्सिंग छात्र संगठन नर्सिंग छात्र संगठन।
कोविड नाइन्टीन स्वास्थ्य संगठन।
हम अपना हक मांगते।
सागर से शिवम तिवारी की रिपोर्ट।